बजट पेश कर दिया है और बजट पेश किया जाने के बाद उसकी परिचर्चा हो रही है विशलेशन हो रहा है नुशिलन हो रहा है और यह देखा जा रहा है कि इस बजट के माध्यम से सरकार ने देश के हर उस वर्ग को क्या देने की कोशिश की है हर उस सेक्टर को और सरकार का विजन क्या है और देश की माली हालत कितनी सुधरी है इस पेंडेमिक एरा में उसका भी क्या विजन सरकार ने दिखाने की कर रहे हैं लगातार विशेशग्यों की राय ले रहे हैं जनता के भी राय हम लेने की कोशिश कर रहे हैं बहुत जल्दी हम आपको उसको भी दिखाएंगे लेकिन हम आर्थिक विशेशग्य अभिशेख राजाराम हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनके विचार क्या है इस पू प्रत्क्रिया ये जानना चाहेंगे कि निर्मला जी ने जिस विजन को सो साल का विजन प्रस्तुत किया है वित्मंत्री ने उसको प्रस्तुत करने की कोशिश की है कितना आत्म विस्वास है देश की सरकार को वित्मंत्री को और हर उस सेक्टर पर जिसके सरकार ने ये बताने क कोशिश की है वित्तमंत्री के द्वारा कि हम आगे बढ़ रहे हैं इस पेंडेमिक एरा में भी कि अधिश्वार के सब जानते हैं कि पिछले दो सार से कोरोना प्रेंडबिक में काफी हद तक करें अगर आपके हमारी इंकम कम हुई है तो सरकार भी सब्सक्राइब नहीं है उनके इंकम कम नहीं है कि सरकार का शोशल एक्सपेंडिचर काफी जादे हुआ है चाहे वो डिट तो कुरो वेक्सिनेशन की बात हो है पर खर्चा हो बैट्स बनाने की बात हो या आप उन्होंने आप अप्सियन प्रांट लगाने की बात हो या फूड ग्रेंज्ट फ्री में देने के पात पैसे में बजट को एक रिक्स्रिक्टिव बें समझ जाता है अगर मेरे लिए अगर को यह कह रहा है कि यह सौ साल का बजट सौ साल के विशन के साथ बजट है या दस साल के विशन के साथ भी बजट है तो बहुत गलत है क्योंकि यह इस बजट पर बजट से चुनावी बजट लोग चाह रहे थे कि चुनावी बजट लेकिन वो यह भूल रहे थे कि इंकम भी इंपेक्ट है तो मे पोडी रिलीव दी जा और सुब से लास्तार पोडी रिकपरी करें यहीं पर खाये इस टिकला पर ना तो इससे कोई बहुत बड़ा विजन पर जा रहा है कि ना को नहीं बहुत बड़ नीपिया नांस हो तो मेजर रिपम यहां के नहीं आ रहा है इसको आगे लेकर जाने की बात है तो वो विजन जो तैना कई बार कहते हैं कि विजनरी बजटाया तो वो यह नहीं है यह बजट किसी ज़ते शीनिस पंपादनों में अपना खार्चा चलाने की गुजारा बचा चलाने वाजी नहीं है यह जो ट्रिपल आर का कंसेप्ट आपने स्पष्ट करने की कोशिश की है जो सरकार ने अपने सामने रखा है कि रिकबरी करना है और किसी तरीके से थोड़ा रिलीफ देते हुए और रिफार्म्स को जारी रखना है तीनों के प्रति सरकार का जो आग्रह है क्या उसमें कोई भ लेकिन अगर हम बीमारी से ठीक नहीं होंगे तो दोड़ेंगे कैसे रिकबरी तक बात कतम हो जाती है जहां आप रिकबर हो गए उसके बाद देश की और स्टाइल में आगे पड़ेगा इंडिया इस इंक्रेडिबिल इंडिया कितरे सारे देश इसने समा सकते हैं और अतुलिय भारत है यहां पर एक यूथ है और सबसे यंग कंट्री है इसमे हुआ प्पर इंडिया में टाईंगा रह रहे हैं उसको थीक करने की बात हो रही है AOP बुआ इसके टैसिशन देट को थीक करने की बात हो जए जोए ने क्षान से कास्थ ने जाद तो यहां पर एक बैलेंसांस करने की ठीक करने की बात की लेकिन LLP पर आज भी taxation rate partnership firm वाला लगता है जो कि तंसीज से बहुत जाते हैं तो कही ना कही जो गल्थिये हैं उसको सुदाने वाला rectification वाला budget है अब जैसे इन्होंने प्लीटियम रेंकम तक रिटान के रिविशन का जो पहले दो साल होता था उसको खतम कर दिया था जीरे जीरे वह उसी साल के खतम हो जाता था लिटान का यहां पर सरकार को अतनी गल्थी समझ में आई है कि नहीं रिविजन के लिए टाइम पर इना चाहि आपको टेक्स देना है तबी साथ टेक्स होगा के उत्या फुट्या बटेंटी एक लाइग ना तक कर सकते तो साल के घरावरेंगे के ने पर कि वह लेगे तुटिवाई परसे टेंटिशनल टेक्स पाइपर जान के आपको और बारहें देंटेंगे पर अगिन परसेंटे ल जब आपको मुझे टेक्ट देना है तब मुझे तक देना है तो फिर ये बेनेफेट देना है जैसे पुछ खोर्ट के चिशन नहीं थे तो आज़ागी दिशन से स्वाइब कि अपर टेक्स नहीं हैं तो कि इस सरकार भी कि अपर देख सकते हैं कि आपको जो इश्ट करते हैं तो अगर विश्ट के में नहां है तो इस पजट पे चेंग करने की पुष्ट की लिए कि आपको सुथ है तो इसके तंग पेज़ गिज़ें शेश्ट का नांट अट पांको से तो इस पीच अगया तो अधरिक देखें तो टांट इंटेश्ट प्रिया गयाता है सब्सक्राइब के लिए पांच मिनट भी अलोकेट करेगा पिट्टी फॉर अमेंड मेंड आप बताईए क्या आप तस्वर्ट में सब्सक्राइब देखे सवाल एहम है चुकि आप सिधे टैक्स पर आए सर और चितने भी विशेशक हमारे साथ जुड़ रहे हैं एक आम सी धारणा है और धारणा क्या ये सच है कि इंकम टैक्स लैब में कोई बलग बदलाव नहीं हुआ और जैसा कि सरकार आप कह रहे हैं कि रिकबरी कर रही है रिलीफ दे रही है रिफार्म पर उसको बरकरार रखने के प्रती जो है पूरी तरह से आग रही है क्योंकि किसी तरीके से उसको आगे बढ़ना है बड़ा सवाल है कि मध्यमवर्ग को थोड़ी राहत देनी चाहिए थी सरकार ने क्यों नहीं सोचा जी आप बताएं सर हम इस मुद्दे पर हैं कि इंकम टैक्स लैब में बदलाओ की उमीदे रहती है परमपरागत तरीके से जब बजट पेश होता है तो यह माना जाता है कि क्या सस्ता हुआ क्या महंगा हुआ और इंकम टैक्स लैब में क्या कोई बदलाओ हुआ या नहीं या थावत रखा है सरकार ने के लिए इंकम टेक्सरेटी रहे हैं जो एक मिटल क्लास है लेकिन corporate societies के लिए रेट चेंज हुए हैं जो foreign investors है उनके लिए रेट चेंज हुए है हां एक आम आदमी के लिए रेट चेंज हुआ है और वो आम आदमी की मैं वही बात कह रहा हूं कि आम आदमी और खासकर के मध्यमवर्ग थोड़ी राहत वह चाहा रहा था ऐसा लग रहा है कि उसकर वही दबाओ सरकार बनाए हुए है क्या कारण है कि मिडिल क्लास एक वोट बैंक नहीं है मिडिल क्लास एक वोट बैंक ना होने की वज़े से जितना भी आप यह सिरफा का मूज बढ़ती है। आप जानते ही हैं, साड़े बारा को डबलू बी आई हैं, CPI, हमारी 5.7%, 4% of the major, and 2% plus minus tolerance, यानि 6% highest tolerance, 5.7% अगर ये ब्रीज कर गए, बिल्कु ब्रीज कर गए, बिल्कु ब्रीज कर गए बिल्कु लाइन अर्थ हैं। को कंट्रोल नहीं कर पाएं, तो ये बेकाबू कर जाएगी, और शायद अगरे एक दो साथ ये इतना ड्रास्ट कर गए, जानमाल को इन्सलेशन से नहीं होती हैं, लेकिन व्याबार का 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 को सब्सक्ता हैं। तो ये कई पुछ अच्छी चीशी ते हैं। कुछ सेक्टर्स को राहत देनी जाई है तो फिर वह भागए है भारत ना बड़ा दोशे कोई भी एक समाधाय सब पर फ़क्त कोई नहीं सकता और यह एक बजट देजिए होने वारी प्रेंगे इसके लिए अलग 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 अज़िए से एक सेक्टर को कफ को जाएंगे कुछ सेक्टर श्रक्र की नहीं है तो यहां पर इक डीडियल में ताकर करने की करने को देखे कि यह जो बजट है इस बजट का रखरा फूर्ट की कि विजन के लाएगा तो वो नहीं निकलना था पॉसिबिल नहीं इन है इसके लिए एक सही समय के बाद अब शेख जी आपकी बात से देश की वास्त्विक इस्थिती जो है जहां तक अर्थव्योस्था का सवाल है वो निकल करके सामने आई है कि ट्रिपल आर पर ये सरकार आगे बढ़ रही है क्योंकि अगर हम रिकबरी नहीं कर पाए रिफॉर्म्स को जारी नहीं रख पाए इन्फलेशन को अक्टूबर नौमबर तक अगर इन सारी विवस्थाओं से प्रावधानों से कंट्रोल नहीं कर पाए तो पेंडैमिक का जो असर पड़ रहा है और पूरी दुनिया के तमाम देशों पर हम चीन का भी जिकर करेंगे और उसी संदर में इस अर्थ विवस्था के विकास में इस बजट में जो आयात निर्यात को लेकर के हमने जो गोशनाय की है कई अच्छी बाते भी बताई गई है हमारा फॉरक्स भी जो है वो बढ़ता हुआ दिख रहा है रिकार्ड अस्तर पर है क्या आपको लगता है कि इस ट्रिपल आर पर जो हम चल रहे हैं और पिंडेमिक को जिस तरीके से हम हराने के मौड में हैं दूसरे देशों से हमारी स्थिती बहुत अच्छी है जहां तक कि आपने फूट सप्लाई चेन पर आपने बात की एक बहुत ही सुखत पहलू है आपको लगता है कि इस ट्रिपल आर पर बढ़ते हुए हम आगे विजन पर आएंगे ही क्योंकि 5 ट्रिलियन एकोनामी को भी हमें गेंड करना है और साथ ही साथ चीन जो हमारा प्रतिदुन्दी है उसके बराबर में या उससे आगे जाने की खोड में हमें रहना है हम उसको भी प्राप्त कर लेंगे लिए एकॉनमी को हम गलत करते हैं फॉरन की जो एकॉनमी से अगर वो दो को दो ट्रिलियन डॉलर है या तीन डॉलर है तो वो एक्सपोर्ट वे से कॉनमारी कंदम्शन पिसवान हम चो बनाते हैं जाजय तर खुदी कंस्यूम्म करते हैं हमारा कि हमारे आबादी बढ़ लिए तो कंवंशन देखे इसको बदल नहीं है इंडल तावर इन पुर्ट विक्टरिंग एक्टिव हमारी कुछ प्रफिक्टरिंग रह दिये हैं कि हम सब्सक्राइब तो बहुत अच्छे नाम बना पर लेकिन मिन्फेक्टिंग नहीं बना पर इना अच्छे नहीं बना पर लेकिन में फॉरन इप्सारे जब तक मेन्फेक्टरिंग पर कांप जब तक हम अने करें दो आगे तब तक हमारा अनगान गाम और एक बार अधाय का निया आपकर दो खाएगा तो रोटेशन थे जाएगा तो इसके रोटेशन दो ख़र्चा होगा तो कही नहीं हमें चाइना सीक लेने की जुरूबरा था हुआ हरा हुआ हो कौपी करके 16 लेकर फिर हमने 16 लेकर है एक से ज्ञेट हमारे सालिक इसको इसको भरने के हमने क्या कहा हुआ मार्च और अपने सब्सक्राइब यह था चाइना में और वह हमारी और उसके लिए प्राइब सब्सक्राइब इंग्रिस्वी बना दिये यह कुछ ऐसे काम में जिनके बेना काम चर्शी नहीं करता है हम तो वो पांब आप में देखें जिसके का आप हर तो आप आसरे सब्सक्राइब तो इतने सारी शोच लालाग लालाग डर्शीनल शोच वही खतम जीसा आज आप कुछ ना सकता हैं कामनों फूलाग लालाग लालाग यह फिर खट्रिजनल शोच लिए शुनल शोचित को ही ख पर अगर आप देखें कि इस साल का 1.5 से लेक होगा इस साल का टारगेड 1.5 से लेक होगा तो फॉटीं परसेंट पर है आप दो फॉट से रखिए जिस अपने कमकॉंटिशन एक में बगावा है और यही एक कारण है यही सबसे ब्ला कारण है जो तो हुजार बाइस को कमकॉं परा है तो सरकार को आपके बढ़ेगा और जब यह एक कमकॉंटिशन से किसकी जेटा जाता है बिदल क्लास की जेटा यह टेक्स कौन पेकर तो सरकार की नाकामी सरकार की नाकामी तेक अपकर को इस कानूर बनाने लिए यह जहां तक SME's की चर्चा बहुत जादा है कि इस पंडेमिक सीजन में SME's को बूस्ट देने की कोशिश करती रही है सरकार और उसके बारे में भी बजट में चर्चा की गई है क्या कुछ मिल सकता है क्या कुछ गें कर सकते हैं रिकबरी क्या हो सकती है कुछ आशा SME's को बेनेफिट देना चाहिए और सरकार की कोशिश रही है पिछले दो साल में उन्होंने जैम कोटर लेकर आए SME की डेफिनिशन चेंड करी उसका 300 लिमिट बढ़ाया प्लस 222 बोलों पे तक के जितने भी ग्लोबल टेंडर सोथे तो सुना करें अधिक टेंडर सिर्फ जो में क्लियर सी पार्टिस्पेट करें तो SME को कोशिश थी लेकि थापसर यह है कि इस बजट मोसे कि पिछले है और जो 2020 में किया गया था और तॉप-पफ़ दो प्या गया था जो नए मैं से कहा गया कि आपको 28 स्वफ लड़ी को जो बेलें is maior था तो जो नया है मैं से कभी नहीं भिया गए आज़ देख लाए और तो फोड़ा हो उसको लॉंस के सब्सक्राइब तो इसको मेनेफिट था उसको और वे इसको बेनेफिट कभी या ही नहीं तो विशे यह आता है कि वह जो पैसे वाला है गाउं की अर्थ विवस्था को बूस्ट देने की बात कही गई और संदर्व है किसान का प्रसंग भी रहा है आप जानी रहे हैं और ऑर्गैनिक खेती पर जोर देने की बात कही गई है बजट में अलोकेट भी किया गया है ठीक ठाक धनराशी बहुत आशानवित है सरकार क्योंकि कहते हैं कि बिना खात के तो कुछ पैदा होता नहीं अब और्गैनिक खेती पर जोर बहुत आगे बढ़ रही है सरकार क्या माइने है इसके लिए पर जोर देना सही है चलिए पोई बात है 2002 तक सरकार को किसानों के डबल करनी थी किसानों के डबल नहीं कर पाए इसलिए प्रदानुंदशी सम्मान निदी के तौर पर सेखली प्रेंदों पीस पर रहनों आप दे रहे हैं इसकी और अगर आप एकॉनमिक रिफॉर्म एकॉनमिक सर्वे रिपोर्ट कल लिए उसके बात लिए किसानों की आय डबल करने के लिए हमें वेराइटी आप दो क्रॉप्स चाहिए यह टेडिशनल क्रॉप्स के जो डिपेंडेंट है उनके लिए डबल करने पढ़ेगा जैसे आपने भी सुना होगा कि एक जिला एक प्रॉडक्ट कुछ इस तरह का भी आया है कि जो प्रॉडक्ट के लिए हैं वह बट आपको मिक्स करना करना पूद आपको ट्रीशन केती भी करनी पड़ेगी पर सासा शेरा चाहिए अद करने यह तब जाकर आपकर सरकार एक जगे और चुपी जैसे पुराने को समय में व्याद करें अफरित कराने इसे ही दूद को लेकर एक मिल्क रिविलूशन लेगा तो वाइट रिविलूशन ऐसे ही दोजार सोला के बजट में चाराजार तीन सो सी क्रोड़ों पर मांग रहे हैं जेट शरी तो वो एक साल का एलोकेशन था लेकिन वो पैसा दो साल और उसके बाद तीसरे साल उसमें पैसा नहीं नहीं है और आप सुद्धिक इंक्रेटिव एंडिया मैं बार बार दीए को बहुत बड़ा देख चार हजार करोड़ उपे का पता कहां चला हो वो भी दो साल में अगर आपको सचान प्राइड दो जार बीस में पार्च जो बजट आयए तो इसमें का था किसान को उड़े और साथ साथ उनके लिए रेल काड़ी और आज प्रमस रहे था रेल का एक एक रेल का ट्रायल हुआ है पकस्तुदा इसके बाद वो ट्रीम वारत चली है का यह जो जाए जान आए तो यह जो प्रमस हाज करें तो यह जो चैने बाद दो 215 और 222 बिजट वे दोजास्त की विस्टी में इस वारत शुटी परमस हाज करते हैं और अग्राइड बॉजट बाद ब्जट बेल साथ जो जी जार आई सफरम का बाद गवर्मेंट का वेर तो एक वेब पोड़ जैसे जैसा ही एक वेब पोड़ तक तो अभी तक तयार नहीं कि यह जो कहने हैं कि पैसे का काम सब्सक्राइब जो कि यह जो कि आएक जो कि आए जो के लिए एक साथ काम सब्सक्राइब कितना नंबर देंगे सर इस बजट को दस में से देखिए मेरी दो मैं दो तरगे नंबर देना चाहिए दस में से बजट को साथ नंबर अच्छा काम किया रहा है वे लिमिटेट संसाद है मिटल दास को नहीं मिला इसने माइनस की दूसरी चीड बजट पंसो पेच में आपने चीजे सुनाइं लगाई इस ही स outta तो बजट के साथ अइस पोरे को और बजट पेश बहुत धनवाद अविश्य जी आपने किस तरीके से इस पूरे मामले को और बजट पेश करने के निर्मला सीता रमन के तरीके पर जो टिपड़ी की है सर बिलकुल ये पूरे देशवासियों तक और सरकार तक पहुँचे हमारी यह कामना है हमारी यह कोशिश भी है कि आपकी बात पहुँचे और जिस तरीके से विजनरी आगे रखते हुए हम जब सब कुछ सही हो जाए तब दोड़ने की कोशिश करें और शायद सरकार की यही सोच है इसलिए बहुत जादा आशानुत होने की जरूरत नहीं है लेकिन हतोतसाहित होने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि इस पेंडेमिक एरा में जब पूरी दुनिय किसी तरीके से अपने बजट को अपने माली हालत को सधारने और उसको बरकरार रखने की कोशिश कर रही है भारत में कई ऐसे पहलू है जो यथावत आगे बढ़ रहे हैं बरकरार हैं 138 करोण की जंता में फूर्ट चेंज सप्लाई बिलकुल नहीं टूटी है और SME's को ले बढ़ेंगे क्योंकि 138 करोण भारतियों का ये भरोसा है हमें आगे बढ़ना होगा लेकिन बजट में कई ऐसी बाते हैं जिसमें सरकार को ये माल लेना चाहिए कि उससे गलती हुई है और गलतीयों को मानते हुए उस पर आगे बढ़ने की कवायत अभी से शुरू करनी तो कई ऐसे संकल्पना और कई ऐसे सपने जो सरकार ने देखे हैं देश की जनता को दिखाए हैं शायद वो लक्ष हासिल न हो पाए इस आम बजट के प्रस्तुती करण में बस इतना ही लेकिन आगे हम जनता की राया आपको जरूर दिखाएंगे इसलिए आप देखते रहे क्योंकि हाँ खबरों का सलसला कभी नहीं थंता दीजे आजाज़त नमस्कार